Hello everyone, I am Ayesha और आप लोगों के सामने मैं लेकर आई हूँ एक Requested Vedio जो कि मेरी बेस्ट फ्रेंड ने बोला है, बहुत दिनों से बोल रही है। और <clears throat> वैसे भी मेरे पास बहुत सारी Requested Vedio है, मैं धीरे धीरे बनाऊंगी, कोई ये ना सोचे कि मैं उसकी रिक्वेस्ट नहीं पूरी करूँगी। और तो मैं अब शुरू करती हूँ। Naam Diya Hai Akhir Bahu Bhi Beti Hoti Hai. अब एक बेटी अपनी माँ से बोलती है, नहीं करनी मुझे शादी, ना होना मुझे पराई है, कैसे मैं तुमसे दूर रहूँगी माँ जब सोच आँख भर आई है। अब एक माँ अपनी बेटी से क्या बोलती है, सुनिए आप सब। माँ धीरे से मुस्काती है, पास बुला बैठा प्यार से उसको कुछ समझाती है, ये रीत पुरानी है बिटिया जिसे हम सबको निभाना पड़ता है, आज नहीं तो कल बेटी को अपने घर जाना पड़ता है। ये सिर्फ तुम्हारी यहाँ नहीं, हम सब की यही कहानी है, जिसे बड़ा किया अरमानों से ये बेटी एक दिन बिहानी है। अपनी क्षमता से ज़्यादा हम वर तुम्हारा ढूंढेंगे, कह रही हो जिन्हें पराया हमसे ज़्यादा खुश रखेंगे। इस घर से जितना स्नेह मिला उतना उस घर को भी कहना, कोई गुस्से में कुछ कह भी दे तो भी तुम दिल पर मत लेना। जो आभूषण जहाँ के लिए बनता है उसी के लिए सजता है। नए लोगों के बीच जगह बनाने में बिटिया थोड़ा सा तो समय लगता है। डोली में कर रहे विदा, बस अर्थी में वापस आना, कभी हृदय आहत भी हो तो तुम खुद ही खुद को समझाना। धीरे धीरे एक दिन तुम उस घर के रंग में रंग जाओगी, इस घर के लिए पराई और उस घर का हिस्सा बन जाओगी। अगला पार्ट सुनिए। एक बेटी की स्ट्रगल की अपने ससुराल में, जो भी उसके बीच होता है, जो भी होता है, सुनिए अब अगली कहानी वो क्या बोल रही है अपनी माँ से। अपनी माँ से कहती है, और ससुराल में जाकर उसे कितनी कठिनाई सहना पड़ता है, वो क्या क्या है वो सब बता रही है एक बेटी की। अब सुनिए कि सारी बातों की गांठ बांध मैं संग अपने ले आई थी, पर ना जाने क्यों माँ इस घर में भी और उस घर में भी मैं ही पराई थी। हर काम मैं करना चाहती हूँ जो मुझसे नहीं भी आता है, पर थोड़ी भी गलती हो जाना जैसे यहाँ गुनाह हो जाता है।
क्या यही सिखाया माँ ने तुम्हारी, हर रोज़ मुझसे सब कहते हैं, सब छोड़ आई जिनके खातिर, वो भी अक्सर चुप रहते हैं। यहाँ पर वो लड़की अपने पति को बोल रही है कि जिसके लिए मैं सब कुछ छोड़ आई हूँ, वो भी अक्सर चुप रहते हैं। अब आगे सुनिए। सुबह सवेरे जल्दी उठकर हर काम मैं अपना निपटाती हूँ, कोशिश करके हार गई माँ, पर मन जीत ना पाती हूँ। अपने सारे अरमानों की फिर एक चादर ओढ़े सो जाती हूँ। समझाया था तुमने जैसा, वैसा तो कुछ भी ना पाती हूँ। हर रोज़ आँख नम होती है, हर रोज़ हृदय हृदय भर आता है, बहू भी बेटी होती है, कोई क्या समझ कोई क्यों समझ नहीं पाता है। कहने को हर रिश्ता अपना, कहने को हर रिश्ता अपना, पर अपनेपन से कोसों दूरी है। ये कैसी रीत है दुनिया की, माँ कैसी मेरी मजबूरी है। ना जाने ना जाने कब ये घर मुझसे पूरे मन से अपनाएगा, ना जाने कब ये घर मुझको पूरे मन से अपनाएगा। जो प्यार मिला माँ बाबा से, क्या यही यहाँ कभी मिल पाएगा। तो आ, मैंने उसकी रिक्वेस्ट पूरी की अपने बेस्ट फ्रेंड की, और मुझे तो बहुत अच्छी लगी थी ये। आ, जब उसने मुझे बताया कि इस तरह से आ, आप बोल दो, तो मैंने कहा ओके। लेकिन उसने मुझे बहुत पहले से कहा है, I think three fourth month हो रहे हैं, तो अब मैंने जाकर बोला। तो बस टाइम की शॉर्टेज, जॉब, इन सब <laughs> के झमेलों में वीडियो नहीं बना पाती, और थोड़ी सी मेरी तबीयत ठीक नहीं है तो थोड़ा गले पर। तो थैंक यू सो मच आप सभी का इतना प्यार देना, और मैंने कभी सोचा नहीं था कि आप सब मुझको यहाँ तक लेके जाएंगे। आ, मेरे जो है eight hundred ninety nine something कुछ सब सो गए हैं, तो thank you so much once again.